दोस्तों, आज हम बात करेंगे water treatment plant के बारे में water treatment plant में कुछ filters होते हैं जो पानी को dialysis में इस्तमाल करने लाएट बनाते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं sediment filter के बारे में sediment filter को multimedia filter भी कहते हैं multimedia filter पानी से 20 micron तक के particles को remove कर सकता है एक multimedia filter में कुछ पढ़ते होती हैं जैसे बड़े पत्तर, छोटे पत्तर और रेट जो की पानी को filter करते हैं दूसरा filter है carbon filter carbon filter पानी से chlorine और chlorine को remove करता है अगर पानी से chlorine को ना निकाला जाए तो यह मरीज के लिए सही नहीं है इससे मरीज को hemolysis भी हो सकता है अगर carbon tank सही से काम कर रहा है तो पानी में chlorine की मातरा 0.1 ppm से जादा नहीं होनी चाहिए carbon filter adsorption principle पे काम करता है carbon filter के बाद आता है water softener जब पानी में hardness बढ़ जाती है तो यह filter पानी से calcium और magnesium को remove करके उसको soft बनाता है अगर आप anti-scalent chemical यूज कर रहे हैं तो बहर membrane से scaling को हटाने का काम करता है ऐसी ही और वीडियोज देखने के लिए हमारी चैनल को subscribe कीजिए thank you